एसएमसी शिक्षकों का लगातार सचिवालय के बाहर धरना प्रदर्शन जारी है। स्थायी पॉलिसी को लेकर आज भी दिन भर दिन भर सचिवालय के बाहर प्रदर्शन चलता रहा। एसएमसी शिक्षकों का कहना है कि सरकार स्थायी पॉलिसी बनाए, नहीं तो उन्हें जहर दे दे खाने के लिए। हिमाचल देवभूमि है, प्रेत भूमि नहीं। एसएमसी शिक्षक संघ के प्रदेशाध्यक्ष ने कहा, मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू से आज मिले हैं, उन्होंने वार्ता के लिए बुलाया है। बारह वर्ष का संघर्ष सीएम के समक्ष रखेंगे। हम शांतिपूर्वक हक मांगने के लिए आए हैं, कोई तोड़फोड़ नहीं करेंगे, किसी तरह का हम उत्पाद नहीं मचाएँगे। एसएमसी के लिए सरकार स्थायी पॉलिसी का समाधान करे। उन्होंने ये भी चेताया कि समाधान नहीं हुआ तो आंदोलन को और उग्र किया जाएगा। सरकार के पास एक एक जिस तरह से वित्तीय संकट की बात की जा रही है, इस पर एसएमसी शिक्षकों का कहना है कि आपदा के लिए सरकार 4500 करोड़ का प्रावधान कर सकती है, लेकिन हिमाचल प्रदेश के ढाई हजार शिक्षकों के लिए यहाँ पर वेतन की व्यवस्था नहीं कर सकती, उनके लिए पॉलिसी नहीं ला सकती। ये न्याय संगत नहीं है, ये तर्क संगत नहीं है। कांग्रेस ने चुनाव में भी अपने घोषणा पत्र में ये बात प्रमुखता से रखी थी, लेकिन यहाँ पर एसएमसी शिक्षकों को अपने हितों की लड़ाई के लिए सड़कों पर बैठना पड़ रहा है। जाहिर तौर पर बताएँ तो पिछली रात पूरी रात सचिवालय के बाहर एसएमसी शिक्षक धरना प्रदर्शन पर बैठे रहे। उनके साथ महिलाएँ, ऐसे परिवार के लोग भी थे जो कि इस ठंड की रात में सचिवालय के बाहर खुली सड़क में रात व्यतीत नहीं कर सकते, लेकिन अपने हकों की मांग को लेकर एसएमसी का लगातार अब विरोध प्रदर्शन बढ़ता जा रहा है। उधर जिला परिषद काडर के कर्मचारी भी हड़ताल पर लगातार अपनी मांगों को रख रहे हैं। विभाग में मर्ज करने की इनकी मांग है, नियमितीकरण व वेतन भत्ते इन्हें दिए जाए। इन तमाम प्रमुख मांगों को लेकर लगातार समूचे प्रदेश भर के कई स्थानों पर ये धरने प्रदर्शन चल रहे हैं और अब परिवार के साथ जिप काडर कर्मचारी धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। यहाँ पर अच्छी खबर है हिमाचल प्रदेश के उन अनुबंध वाले कर्मचारियों की जिनका कार्यकाल 30 सितंबर को दो साल का पूरा हो गया, उन्हें राज्य सरकार ने नियमितीकरण के आदेश जारी कर दिए हैं। अब बाकायदा उनके रेगुलर के ऑर्डर जारी हो रहे हैं। इस नियम के अनुसार जिनका चार साल का डेली वेजर है उन्हें रेगुलर किया जा, जा रहा है और 30 सितंबर को दो साल का अनुबंध कार्यकाल पूरा करने वाले और चार साल का डेली वेजर का कार्यकाल पूरा करने वाले तमाम यहाँ पर कर्मचारी नियमित किए जा रहे हैं। सरकार ने इसके आदेश जारी कर दिए हैं। हिमाचल प्रदेश के स्कूलों के लिए एक बड़ा फैसला सरकार ने लिया। हालाँकि एक साथ एक आदेश में दो बड़े फैसले हिमाचल प्रदेश के स्कूलों के लिए प्रदेश की सुखविंदर सिंह सुक्खू सरकार ने लिए हैं और इस आदेश के अनुसार लिखित पत्र जारी कर दिया गया, नोटिफिकेशन जारी कर दिए हैं। तमाम डिप्टी डायरेक्टर्स को यह हिदायत दी गई है कि हिमाचल प्रदेश के स्कूलों में अब एक से ज़्यादा छुट्टियां फिलहाल नहीं होंगी। जब तक मानसून की छुट्टियों की जो मानसून में छुट्टियाँ हुई थी उन छुट्टियों की भरपाई पूरी नहीं कर ली जाती और साथ में एक घंटा प्रतिदिन एक्स्ट्रा क्लासेस लगेगी, यानी कि दो बड़े आदेश हैं। और इन आदेशों में साफ ये कहा गया कि छुट्टी वाले दिन भी स्कूल खुले रहेंगे, अध्यापकों को स्कूल आना पड़ेगा, स्टूडेंट्स को स्कूल आना पड़ेगा, सिर्फ एक छुट्टी होगी। मसलन रविवार के साथ कोई दूसरी छुट्टी होती है तो एक ही छुट्टी मिलेगी, दूसरी छुट्टी के दिन स्कूल लगाना पड़ेगा। जाहिर तौर पर अब फेस्टिवल सीजन है, अब नवरात्र दिवाली की कई छुट्टियां आने वाली हैं। इन आदेशों में सरकार ने अपनी मंशा साफ कर दी है कि एक से ज्यादा छुट्टियां होने पर, मसलन अगर लगातार दो दिन स्कूलों में छुट्टी होती है तो स्कूल सिर्फ एक दिन छुट्टी रहेगी, दूसरे दिन स्कूल लगेगा। यानी कि सीधे तौर पर यह आदेश है कि नवरात्र की छुट्टी अगर रविवार के आसपास हुई या फिर सेकंड सैटरडे आसपास हुआ, जिस प्रकार से 22 अक्टूबर के आसपास जब नवरात्र का त्यौहार होगा उस दौरान तीन चार छुट्टियां एक आध छुट्टी लेकर इकट्ठी बन रही है, उस पर सरकार ने स्पष्ट कहा है कि सिर्फ स्कूल एक दिन में छुट्टी रहेगी, दूसरी लगातार छुट्टियां अगर एक दिन से ज़्यादा है, चाहे दो दिन की छुट्टी है तो सिर्फ एक दिन की छुट्टी मिलेगी, एक दिन स्कूल लगेगा। तीन दिन की अगर छुट्टी होती है तो एक दिन स्कूल लगेगा, दो दिन, दो दिन स्कूल लगेगा, एक दिन की छुट्टी होगी। इसके साथ साथ अध्यापकों को, हिमाचल प्रदेश के अध्यापकों को स्कूल में एक घंटा टाइमिंग बढ़ानी होगी, यानी कि हर क्लासेस को एक घंटा एक्स्ट्रा लेना होगा। शिक्षा विभाग की तरफ से जारी निर्देशों में कहा गया है कि हिमाचल प्रदेश में जिस प्रकार से मानसूनी मौसम के कारण कई दिन स्कूल बंद रहे, स्कूलों को बंद रखना पड़ा, स्कूलों में छुट्टी देनी पड़ी। हालांकि कई स्कूल ऐसे थे जिन्हें कम स्कूलों कम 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 समय के लिए बंद किया गया, लेकिन कुल्लू जिला की बात की जाए या मंडी की बात की जाए, शिमला की बात की जाए, प्रदेश के कई ऐसे स्कूल थे जो कि आपदा के दौरान मानसून के इस दो तीन महीने के दौरान कई दिनों तक बंद रहे। इन स्कूलों के लिए अलग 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 व्यवस्था दी गई है। यही वजह है कि सख्ती से जारी किए गए इन आदेशों को अब डिप्टी डायरेक्टर को पालना करने के निर्देश दिए गए हैं। और इसमें कहा गया है कि स्कूल प्रबंधन डिप्टी डायरेक्टर के डायरेक्शन पर अपने स्तर पर यह तय करें कि किस स्कूल में किस किस स्कूल में एक घंटे की टाइमिंग किस समय बढ़ानी है, या फिर जो दो छुट्टियां आएंगी उसमें एक दिन स्कूल कब लगना है, एक दिन की छुट्टी कब रखनी है, या तीन दिन छुट्टियां आती हैं एक दिन स्कूल कब लगना है, दो दिन बच्चों को कब पढ़ाना है, क्योंकि समूचे प्रदेश की मानसून के मौसम में अलग अलग व्यवस्था रही है, एक समान स्कूल बंद नहीं रहे हैं। यही वजह है कि जिन स्कूलों में जितनी छुट्टियां हुई हैं उसकी भरपाई अब टीचर्स को करनी होगी, स्टूडेंट्स को स्कूल आना पड़ेगा, टीचर्स को भी अब छुट्टी के दिन स्कूल गाना पड़ेगा। और साफ तौर पर साफ साफ तौर पर यह निर्देशों में कहा गया कि जितने दिन मानसूनी मौसम के दौरान स्कूल बंद रहे हैं उसकी भरपाई करनी होगी। जिस प्रकार से पढ़ाई प्रभावित हुई है मानसून में, उस पढ़ाई की भरपाई के लिए एक्स्ट्रा क्लासेस भी लगेगी और छुट्टी के दिन स्कूल भी लगेंगे। और इसके चलते आज इसकी नोटिफिकेशन भी जारी कर दी। बहरहाल त्योहारी सीजन में केंद्र ने एक बड़ी सौगात दी है। उज्ज्वला लाभार्थियों को अब छह सौ तीन रुपए की एलपीजी सिलेंडर पर सब्सिडी बढ़ा दी गई है। सरकार ने सब्सिडी बढ़ाकर अब दो सौ रुपए से तीन सौ रुपए कर दी है। केंद्रीय कैबिनेट में यह बड़ा फैसला लिया गया। पहले लाभार्थियों को सात सौ तीन रुपए का सिलेंडर मिलता था, अब सब्सिडी बढ़ाने से ये छह सौ तीन रुपए का सिलेंडर मिलेगा। केंद्र ने रसोई गैस पर दूसरा ये बड़ा फैसला लिया। इससे पूर्व उनतीस अगस्त को एलपीजी पर दो सौ रुपए कम किए गए थे।
हिमाचल प्रदेश के जल शक्ति के रेस्ट हाउसेज में दाम बढ़ाने की नोटिफिकेशन कर दी है सरकार ने। बाकायदा इसकी अधिसूचना जारी कर कहा है कि जल शक्ति के रेस्ट हाउस और इंस्पेक्शन हट व किसान भवन में अब एक हज़ार रुपये में ऑनलाइन बुकिंग होगी, अन्य कमरे छः सौ रुपये में मिलेंगी। प्रदेश में जल शक्ति विभाग के सतासी रेस्ट हाउस, किसान भवन, इंस्पेक्शन हट हैं, इन तमाम में अब छः सौ रुपये से लेकर एक हज़ार रुपये तक के कमरे दिए जाएँगे। इसकी आज नोटिफिकेशन जारी कर दिया। हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल की कैबिनेट की बैठक 11 अक्टूबर को होगी। पहले 5 अक्टूबर को प्रस्तावित थी, लेकिन कुछ मंत्रियों के पूर्व निर्धारित कार्यक्रमों के चलते इस बैठक को टाल दिया गया है। विभागों के पास एजेंडा हालाँकि पहुँचने शुरू हो गया था, विभागों ने एजेंडा भेजने शुरू कर दिया था और इसके अनुसार जल शक्ति से पैरा फीटर, पैरा वर्कर्स व मल्टी मल्टीपर्पज वर्कर्स का मानदेय बढ़ाने का प्रस्ताव कैबिनेट में लाया जाना था। करीब 6000 कर्मचारी जिनकी बजट में घोषणा की गई थी, इनका मानदेय पाँच सौ रुपये बढ़ोतरी होनी है, ये कैबिनेट में एजेंडा लाया जाना था। इसके इसके अलावा दूसरे तमाम कई बड़े विभागों के एजेंडे यहाँ पर आते थे, लेकिन अब ये कैबिनेट की बैठक कल की बजाय ग्यारह तारीख को होगी। पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री सरकार इस बात को समझ ले, झूठ बोलकर ज्यादा दिन काम नहीं चल सकता। राहत पैकेज पर जयराम ठाकुर ने कहा कि यह पैकेज जमीनी स्तर पर नहीं उतर पाएगा। उन्होंने कहा कि पात्रों तक इसका बेनिफिट देना जरूरी होगा, लेकिन यहाँ पर उन्हें पूरा यकीन है कि बंदर बांट होगी, इसलिए जब तक किसी, किसी इस पैकेज को किसी पात्र को नहीं दिया जाएगा, जमीनी स्तर पर नहीं उतारा जाएगा, तब तक इस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि पैकेज में मनमानी व बंदर बांट के पहले भी गंभीर आरोप लग चुके हैं और ये आरोप आगे भी लगेंगे, इसकी पूरी संभावना है। हिमाचल प्रदेश के रिटायरी कर्मचारियों का लाभ पर 300 करोड़ खर्च होंगे। प्रदेश उच्च न्यायालय ने वर्ष 2016 के बाद रिटायर कर्मचारियों को उनके वित्तीय लाभ देने को कहा था। इस पर मुख्य सचिव प्रबोध सक्सेना ने वित्त विभाग को निर्देश जारी किए थे। वित्त ने इसका प्रारंभिक खर्चा 300 करोड़ रुपए निकाला है। 3000 से ज्यादा रिटायरी कर्मचारियों को ये वित्तीय लाभ मिलने हैं। अभी वेतनमान के एरियर के लिए भी निर्देश जारी किए हैं। इस मामले को लेकर कैबिनेट में ये मामला जा सकता है। इस पर सरकार को बड़ा फैसला लेना पड़ेगा, क्योंकि ग्रेचुटी, कैश इन लीमेंट कई ऐसे रिटायरीज के मसले हैं जो वित्तीय लाभ उनके फंसे हुए हैं। हाई कोर्ट में मामला पहुंचा, हाई कोर्ट ने भी इस पर आदेश दिए हैं, जिस पर अब राज्य सरकार हरकत में आई है। लेकिन देखना भी ये होगा कि अंततः इस पर क्या फैसला होता है। दिल्ली में एसजेवीएनएल विवाद पर आज चर्चा हुई। बुधवार को केंद्रीय ऊर्जा सचिव ने इस पर बैठक ली। इसमें प्रदेश के ऊर्जा सचिव राजीव शर्मा हिमाचल प्रदेश का पक्ष रखने के लिए दिल्ली पहुंचे थे। सरकार चाहती है कि एसजेवीएनएल को दिए गए प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट परियोजनाओं में से हिमाचल सरकार की हिस्सेदारी को बढ़ाया जाए, उसमें रॉयल्टी की दरें पहले रखी थी उनमें संशोधन किया जाए, क्योंकि सीएम यहां पर आरोप लगा चुके हैं कि हिमाचल के हितों को बेच दिया गया। पिछली सरकार ने बड़े स्तर पर इस पूरे मामले में नरमी बरतते हुए हिमाचल के हितों को पूरी तरह से ताक पर रखकर एसजेवीएनएल को लाभ दिया। लेकिन इस पूरे मामले में दिल्ली में जिस प्रकार से चर्चा चल रही है, अब दूसरे बार अंतिम दौर की चर्चा फिर होगी, उसके बाद इसका हल निकलता या नहीं ये देखने वाली बात होगी।
धर्मशाला में विश्व क्रिकेट के मैच होने हैं, क्रिकेट के विश्व कप के मैच होने, इसे लेकर पूरा प्रदेश देश में सक्रियता बढ़ी है, तमाम लोगों का रोमांच बढ़ता जा रहा है। लेकिन जिस प्रकार से आज धर्मशाला की दीवारों पर खालिस्तानी जिंदाबाद के नारे लिखकर एक खलल वहां पर डालने का प्रयास किया गया, हालांकि पुलिस ने तुरंत कार्रवाई करते हुए दो संदिग्ध व्यक्तियों को ट्रेस कर लिया है। जल शक्ति कार्यालय की दीवार पर काले रंग का स्प्रे पेंट से नारा लिखा था खालिस्तानियों का। इस नारे की सूचना पुलिस को एक स्थानीय व्यक्ति ने दी। इस पर एसपी की अध्यक्षता में एक टीम गठित की गई। पुलिस अफसरों की मौजूदगी में इस नारे को मिटाया गया। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया, जांच शुरू कर दी है। पुलिस ने इस मामले में दो संदिग्धों को ट्रेस किया है। संदिग्धों का मोबाइल डाटा अब खंगाला जा रहा है। साफ तौर पर यह जाहिर है कि यहाँ पर खालिस्तानी इस मैच के बहाने अपनी पब्लिसिटी चाहते हैं, दीवारों पर लिखेंगे, सोशल मीडिया पर इस तरह के वीडियो अपलोड करेंगे या फिर मीडिया की सुर्खी बनेंगे। इसके पीछे खालिस्तानियों की एक ही मंशा है कि किसी न किसी तरह से वे सुर्खियों में रहें, उनका नाम आता रहे, उन्हें पब्लिसिटी मिलती रहे। और इस क्रिकेट मैच के बहाने जिस प्रकार से सेंधमारी लगाई गई है, साफ जाहिर है कि इसके बहाने देश की छवि को खराब करने का प्रयास है। पूरे अंतर्राष्ट्रीय मंच पर देश की छवि को खालिस्तानी खराब करना चाहते हैं ताकि देश की साख को बट्टा पहुंचे, लेकिन ऐसा होगा नहीं। धर्मशाला की मुस्तैद पुलिस ने तुरंत कार्रवाई करते हुए दो संदिग्ध भी ट्रेस कर लिया। और यहां पर आम नागरिकों का यह दायित्व बनता है कि इस तरह के असामाजिक तत्व अगर कहीं पर दिखाई पड़े उसकी तुरंत पुलिस को सूचना दें, क्योंकि इनके मंशा बिल्कुल ठीक नहीं है। जिस प्रकार से कनाडा में देश की छवि को खराब किया जा रहा है, भारतीयों को डिफेम किया जा रहा है, अब देश में रहने वाले कुछ खालिस्तानी यहां पर भी इस तरह का हथकंडा अपनाने जा रहे हैं, जिसे लेकर अब सभी नागरिकों को एकजुटता के साथ आगे आना होगा और इस तरह के उपद्रवियों को, इस तरह के असामाजिक तत्वों को बाहर खदेड़ना होगा। बहरहाल शिमला में एक पंजाब की युवती से दुष्कर्म का मामला सामने आया। युवती ने आरोप लगाया कि जिस व्यक्ति ने उसके साथ दुष्कर्म किया, एक बड़े राजनीतिक दल के साथ उसका जुड़ाव है, होटल कारोबारी है, व्यवसायी है। इसी साल अप्रैल महीने का ये मामला है। पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। आरोपी खलीनी, शिमला खलीनी का बताया जा रहा है। इस मामले को लेकर अब सोशल मीडिया पर भी तरह तरह की बातें उठ रही हैं कि हकीकत में ये पूरा मसला है क्या और कैसे इस नेता के, हालांकि ये नेता नहीं है लेकिन एक युवा टोली में काम करता, राजनीतिक दल का जो युवा विंग है उसमें ये पदाधिकारी रह चुका है।